Hello guys, welcome back to YouTube channel. मैं आपका दोस्त और Channel Host Farhan. तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूं मैं कि ये जो GTA 5 game है ये अभी तक के भी अपने iOS और एंड्रॉयड के लिए रिलीज़ क्यों नहीं हुआ है। साथ ही साथ मैं आप लोग को ये भी बताऊंगा दोस्तों इस वीडियो में कि ये जो गेम है वो अपने iOS और एंड्रॉयड दोनों के लिए ही कैपेबल है या फिर नहीं है। पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाले दोस्तों प्रूफ के साथ में। तो वीडियो तो यार बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है और कमाल का भी आप लोग को लगने वाला है। तो पूरा एंड तक एकदम ध्यान से देखते रहना। जल्दी से कर दो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो के स्टार्टिंग में आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार आए हो तो अब भी के भी सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से प्रेस कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के ऊपर दोस्तों आपके लिए मैं सारे के सारे एंड्रॉइड और पीसी गेमिंग के वीडियोस एकदम जल्दी लेकर के आ जाता हूँ। और दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करोगे ना तो गारंटी है यार फायदे में जरूर से रहोगे। तो चलिए गाइस अब शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो, जिसमें बात करेंगे कि ये जो GTA 5 game है ये कैपेबल है या नहीं अपने iOS और एंड्रॉइड दोनों के लिए ही, और अभी तक ये गेम रिलीज क्यों नहीं हुआ। ठीक है, तो अब वीडियो को एकदम ध्यान से आप लोग देखिए। तो यार सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ कम्युनिटी टैब पोल की, आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाते हुए चल रहा हूँ। यहाँ पे जितने भी लोगों ने नो के ऊपर वोट किया है तो वो तो यार ठीक है, लेकिन जो येस के ऊपर वोट किया है लोगों ने, यार मैं उनको बताना चाहूँगा यहाँ पे कि भाई GTA 5 game ना ही तो अभी कैपेबल है और ना ही फ्यूचर में कैपेबल होने वाला है। ठीक है, तो ये बात है दोस्तों, आंसर मैंने आपको पहले ही क्लियर कर, कर दिया कि ये जो गेम है GTA 5 capable बिल्कुल भी नहीं है, दोनों के लिए ही, iOS के लिए भी और एंड्रॉयड के लिए भी। अब बात ऐसे में निकल करके आ जाती है यार यहाँ पे कि ये जो गेम है वो कैपेबल क्यों नहीं है, क्या फैक्टर्स है यहाँ पे ऐसे जिसकी वजह से हमारा जो एंड्रॉयड फ़ोन है या iOS है वो इस गेम को जो है वो हैंडल नहीं कर सकता। तो देखो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि अभी जो मार्केट के अंदर स्मार्टफोन अवेलेबल है फ्लैगशिप में भी, जो आप लोग समझते हो कि अभी बारह जी बी सोलह जी बी रैम के जो फ़ोन्स है और अभी जो लेटेस्ट एट्थ जेन का जो है वो प्रोसेसर जो निकल करके आया है वो तो यार मतलब इतने ज़्यादा तगड़े कि कौन से भी गेम को आराम से हैंडल कर लेंगे, आप लोग ऐसा ही सोचते हो बराबर। लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को बता दूँ यहाँ पे कि ये जो ग्राफिक्स होते हैं ना गेम के, वो दोस्तों हमारा प्रोसेसर हैंडल नहीं कर सकता है, क्योंकि GTA 5 के जो ग्राफिक्स है दोस्तों उसको हैंडल करने के लिए अपने जो स्मार्टफोन है उसके अंदर ग्राफिक कार्ड का होना बहुत ही ज़्यादा दोस्तों ज़रूरी है। अगर ग्राफिक कार्ड नहीं होगा दोस्तों तो दोस्तों ये जो गेम है कभी भी अपने एंड्रॉयड फ़ोन में कैपेबल नहीं होने वाला। अगर मैं छोटे से छोटे अगर चलो दूसरी बात करूँ जीपीयू की, तो दोस्तों यहाँ पे अगर उसके अंदर जीपीयू भी लगा दिया जाए तो भी दोस्तों वो होगा नहीं, क्योंकि देखो यहाँ पे होता क्या है कि आप लोगों ने कई बार नोटिस किया होगा कि जब आप लोग बड़े से बड़े हेवी गेम्स अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर एंजॉय करते हैं तो आपका जो फ़ोन होता है वो हीट हो जाता है। क्यों हीट होता है? क्योंकि आपके फ़ोन का जो प्रोसेसर है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा हेवी लोड पड़ता है। साथ ही साथ आपकी जो बैटरी है वो यार ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच हज़ार एम एच की होगी आपके फ़ोन के अंदर, तो वो दोस्तों बहुत ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है वो गेम। आप लोगों ने ये भी चीज़ नोटिस किया होगा कि जब आप लोग गेम खेलते हो तो आपकी जो बैटरी है वो जल्दी जल्दी जो है वो डाउन होने लग जाती है। तो वो यही कारण की वजह से होती है। एक तो हीटअप बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि आपका प्रोसेसर लो है, कैपेबल नहीं है उस गेम को इतना ज़्यादा जो है वो देर तक के रन करवाने के लिए, और आपकी जो बैटरी है वो भी पावरफुल नहीं है, पावर उतना जो गेम है वो कंज्यूम करता है। इस वजह से आपका जो फ़ोन है उस पर बहुत ही ज़्यादा जो है ना यार बैड इफेक्ट पड़ता है। तो ये दोस्तों सबसे ज़्यादा मेन चीज़ है कि आपका जो प्रोसेसर है वो दोस्तों अभी तक के हैंडल इस गेम को नहीं कर सकता। ग्राफिक कार्ड जो है वो होना कंपलसरी है अपने किसी भी एक स्मार्टफोन के अंदर। तो अभी जो फ़ोन है जितने भी आपको देखने के लिए मिलता है फ्लैगशिप वाले भी, वो तो आपको पता ही है ग्राफिक कार्ड उनके अंदर है नहीं, ठीक है, जीपीयू भी यहाँ पे कैपेबल नहीं है दोस्तों। तो ये दोस्तों सबसे बड़ा एक मेन फैक्टर मैंने आप लोगों को बताया जिसकी वजह से ये जो गेम है GTA 5 और बहुत सारे बड़े-बड़े जो अदर गेम्स है जैसे वॉच डॉग 2 हो गया, मैं सारे गेम्स को इसके अंदर जो है ना इंक्लूड कर ले रहा हूँ यहाँ पे, ताकि आपको कोई डाउट ना रहे कि भाई चलो GTA 5 को तो छोड़ो, वॉच डॉग 2 कैपेबल है या नहीं, या फिर दूसरे भी जो बड़े-बड़े गेम्स हैं वो कैपेबल है या नहीं। तो मैं आपको बताते चलूँ जितने भी गेम्स हैं बड़े से बड़े हाई ग्राफिक्स जस्ट कॉज वगैरह, ये सारे ही दोस्तों कैपेबल नहीं है, क्योंकि अपना जो स्मार्टफोन है वो प्रोसेसर उसके अंदर जो लगा हुआ है, उसमें जो बैटरी लगी हुई है, जितना भी यहाँ पे फैक्टर्स होते हैं सारे के सारे अनकैपेबल हैं इन सभी गेम्स के लिए, ठीक है। तो ये दोस्तों उसका मेन पहला तो मैंने आप लोग को रीज़न बता दिया। अब कई लोग मेरे को बोलेंगे कि भाई जो रैम है और जो स्पेस है और बाकी भी जो एंड्रॉयड वर्जन्स वगैरह है अपना, तो इसके मुताबिक और फ्यूचर में जो है आने वाले जो स्मार्टफोन है, क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा जो है वो अभी आगे बढ़ती चली जा रही है, नए नए स्मार्टफोन जब आने वाले रहेंगे आज से 2-3 साल या 3-4 साल के बाद में, तो तब क्या ये गेम कैपेबल होगा अपने एंड्रॉयड के लिए? तो यार देखो मैं आपको ये बता दूं पहले तो कि 5 साल यानी 2025 तक के तो जितने भी एंड्रॉयड स्मार्टफोन आने वाले हैं ना दोस्तों, कोई भी कैपेबल नहीं होगा इन सभी गेम्स के लिए, GTA 5 के लिए भी और बाकी जो बड़े-बड़े पीसी गेम्स हैं उनके लिए भी। तो इसी वजह से 2025 के बाद हो सकता है कि एंड्रॉयड स्मार्टफोन के अंदर यहाँ पे दोस्तों जो अपना जीपीयू है या फिर जो अपने ग्राफिक्स कार्ड है और जो प्रोसेसर है और जो बैटरी है, बाकी भी जितनी चीज़ें हैं स्मार्टफोन के अंदर, अगर उनको कैपेबल बना दिया जाए कुछ ऐसा तरकीब लगा करके, तो फिर दोस्तों सिर्फ 1% के अंदर चांसेस निकल करके आता है कि वो कैपेबल हो जाएंगे।
लेकिन अभी उसके फ़िलहाल में हम लोग कुछ यहाँ पे कह नहीं सकते, ठीक है। तो ये सारी दोस्तों सिनेरियो मैंने आपको बताया इन गेम्स का, इसी वजह से ये गेम कैपेबल नहीं है अपने एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर। और अब बात निकल करके आती है यहाँ पे कि ये जो गेम्स है अभी तक के अपने एंड्रॉयड फ़ोन में क्यों नहीं आए, तो यार उसका भी आंसर आपको मिल ही गया है कि इसी की वजह से नहीं आए क्योंकि फ़ोन कैपेबल है ही नहीं। क्योंकि अगर कैपेबल होते तो देखो मेरे को मालूम है कंपनी इतनी ज़्यादा बेवकूफ़ नहीं है, यहाँ पर रॉकस्टार गेम्स बहुत ज़्यादा जो है वो चालू डेवलपर्स है, यहाँ पर आपको पता ही होगा। इसी वजह से ये जो चीज़ें हैं, क्योंकि फ़ोन ही कैपेबल नहीं है तो वो ये लोग यार गेम को बनाएंगे कैसा। GTA 4 अलग बात है वो कि चलो भाई GTA 4 को भी वो लोग नहीं बना रहे, हालांकि वो थोड़ा बहुत यहाँ पे कैपेबल हो चुका है। फ्लैगशिप की अगर मैं बात करूँ एकदम लेटेस्ट में तो वो हो चुका है, उसके ऊपर मैंने वीडियो भी बना करके आपको दिया हुआ था, आप लोग देख सकते हो, ठीक है। तो वो एक अलग बात है, लेकिन बाकी जो गेम्स है बड़े बड़े डेवलपर्स क्यों नहीं बनाते, वो इसी वजह से नहीं बनाते क्योंकि ये जो चीज़ें अभी भी फिट नहीं हुई भी इन गेम्स के लिए, ठीक है। तो ये दोस्तों कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को बताया इस वीडियो के अंदर। I hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा और जितने भी डाउट्स थे वो सारे आपके क्लियर भी हो गए होंगे, ठीक है। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर इतना ही। I hope आपको वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कर दो, शेयर कर दो, कमेंट्स कर दो। चैनल के ऊपर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी जरूर से प्रेस कर दीजिए। चलिए गाइस मैं मिलता हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में। Till end bye bye and take care, bye friends.